नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है 2nd of April 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। चलते हैं हमारे पहले आर्टिकल की ओर। पहला आर्टिकल हमारा लास्ट तीन मंथ में कोर सेक्टर में वृद्धि देखी गई है। न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए है कि एक रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हमारे जो आठ कोर सेक्टर है ना उसमें वृद्धि देखी गई लास्ट तीन मंथ में। ये वृद्धि है सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट देखी गई है। तो ये तो अच्छी चीज़ है कि हमारे जो आठ कोर सेक्टर है ना उसमें छः पॉइंट सात परसेंट की ग्रोथ देखी गई है, वृद्धि देखी गई है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो क्या क्वेश्चन इस पे बन सकता है? यूपीएससी इस पे क्वेश्चन पूछेगी? यूपीएससी इस पे क्वेश्चन नहीं पूछेगी। यूपीएससी कभी मंथली डेटा नहीं पूछती है क्योंकि डेटा ये चेंज हो जाता है, तो यूपीएससी इस पे क्वेश्चन पूछेगी नहीं। यूपीएससी इस पे क्वेश्चन पूछेगी कोर सेक्टर क्या है, कोर सेक्टर में वेटेज कितना है, किस इंडस्ट्री को कितना वेटेज दिया गया है, इसे कौन रिलीज करता है, तो इसे आईआईपी द्वारा रिलीज किया जाता है। कोर सेक्टर में आठ इंडस्ट्रीज को वेटेज दिया गया है, ये चालीस परसेंटेज देश में जो इकोनॉमी है उसे संभालती है। तो ये चीज़ें आपको फोकस पता होना चाहिए, किस इंडस्ट्री को कितना वेटेज है, ये सारी चीज़ें यूपीएससी ऑलरेडी इस पे क्वेश्चन पूछ भी चुकी है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो इन चीज़ों को ध्यान जरूर देना और अच्छे से इसको देख लेना। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो क्या हुआ, दिल्ली हाईकोर्ट में एक पिटीशन दर्ज की गई थी। इस पिटीशन में कहा गया था कि दिल्ली के जो सीएम है अरविंद केजरीवाल जी, इनको रिमूव कर दिया जाना चाहिए। क्यों रिमूव कर दिया जाना चाहिए? पिटिशनर का कहना है कि सीएम है अभी जेल में, वो जेल से वो चला रहे हैं अपना पूरा कार्यक्रम है, कार्यकाल है, वो जेल में बैठे बैठे चला रहे हैं, जो कि वो चला नहीं सकते, तो इनको इनके सीएम पद से रिमूव कर दिया जाना चाहिए। दिल्ली हाईकोर्ट ने क्या कहा? दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा है कि ऐसा नहीं हो सकता है। देखो, दिल्ली हाईकोर्ट का कहना है कि हमारा कोई जुरिडिक्शन नहीं है, कौन सीएम है, कैसे वो काम करेगा, इसमें हम कुछ नहीं कह सकते हैं, ये काम हमारा नहीं है, तो आप हमसे ऐसी सवाल मत पूछो। ये राज्यपाल के सवाल है, ये जो स्टेट असेंबली है, दिल्ली जो असेंबली है उनसे सवाल है, तो ये हमें पूछने की आवश्यकता नहीं है। दिल्ली हाईकोर्ट ने इसे साफ साफ मना कर दिया गया है। तो ये दिल्ली हाईकोर्ट से संबंधित है। इसमें है ना फंडामेंटल राइट का भी जिक्र हुआ था कि ये फंडामेंटल राइट है, कोई भी व्यक्ति है वो चुनाव लड़ सकता है, वो चुनाव जीत सकता है, कुछ भी चुनाव में भागीदारी ले सकता है। तो ये फंडामेंटल राइट के बारे में बात हुई थी। तो एक बार फंडामेंटल राइट के बारे में भी देख लेते हैं। फंडामेंटल राइट के बारे में बात करें तो भारत के जो संविधान है ना, संविधान में आर्टिकल चौदह से आर्टिकल बत्तीस के बीच में फंडामेंटल राइट यानी मूल अधिकारों के बारे में वर्णन है। ये संविधान के भाग तीन में मूल रूप से संविधान में सात फंडामेंटल राइट यानी मूल अधिकार थे। अभी कितने? छह। सातवां अधिकार कौन सा था? संपत्ति का अधिकार था सातवां, जिसे हटा दिया गया। क्यों हटाया था? उस टाइम में है ना संपत्ति का डिस्ट्रीब्यूशन करना था, प्रॉपर्टी का डिस्ट्रीब्यूशन करना था, वितरण करना था, इक्वल वितरण करना था कि सबके पास में समान संपत्ति हो। बट ये जो संपत्ति का अधिकार था ये बीच में बाधा बन रहा था। अगर किसी जो एक व्यक्ति है उसके पास में ज़्यादा संपत्ति है तो उसका वितरण करने के लिए ऐसी कोशिश की जाती तो वो कोर्ट में चला जाता, सुप्रीम कोर्ट में चला जाता, तो सुप्रीम कोर्ट उस पर बैन लगा देती थी। तो इस प्रकार के कारण कई भी सारी बाधाएं आती थी। तो इसे हटा के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ एक में शामिल कर दिया, तीन सौ ए में शामिल कर दिया। अब एक सामान्य अधिकार है, इसके लिए आप मूल अधिकारों का हनन के बहाना से सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते हो। अब हमारे पास कितने अधिकार हैं? अब हमारे पास में छह अधिकार हैं। कौन कौन से हैं? Right to equality, जो कि समानता की बात करते हैं, समानता का अधिकार जो 14 से 18 के बीच में। फिर फ्रीडम स्वतंत्रता का अधिकार ये 19 से 22 के बीच में। फिर एक्सप्लोटेशन यानी कि शोषण के विरुद्ध अधिकार ये 23-24 में है। फिर रिलीजन का अधिकार ये 25 से 28 के बीच में है। फिर कल्चरल और एजुकेशन राइट ये 29-30 में है। फिर है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज क्या है? आपके कोई भी अधिकारों का हनन होता है तो आप सीधे सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो आपके अधिकारों को लागू करवाने के लिए। ये कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज ये 32 में दे रखा है। तो ये तो हमने पूरे देख लिए अधिकारों के बारे में। अब हम एक बार है ना आर्टिकल जो 19 है ना उसको देख लेते हैं। आर्टिकल 19 में अलग अलग अधिकारों के बारे में बात की गई। कौन कौन से अधिकारों की बात करी है? देखो आर्टिकल 19 में ना आप डिटेल में पढ़ोगे, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल, इस पर क्वेश्चन बन भी सकते हैं थोड़ा घुमाने के लिए। देखो कोई भी फंडामेंटल राइट है ना वो पूर्ण नहीं है, उसके में कुछ बाधाएं भी लगा जा सकती है। ये जो बाधाएं होती है उसे रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन भी कहा जाता है, उचित प्रतिबंध भी लगाए जा सकते हैं। तो कोई भी जो अधिकार है वो पूर्ण नहीं मिलेगा, उसके साथ में कुछ बाधाएं भी आएगी। तो ये जो हम 19 का देखेंगे उसमें कुछ बाधाएं भी आएगी। तो 19 में पहला देखेंगे हम उन्नीस एक ए, फिर उन्नीस एक बी, सी, डी, ई, ऐसे अलग अलग देखेंगे। तो एक बार इनको देख लेते हैं, उसके बाद में हम देखेंगे इनमें बाधा क्या क्या लगा सकती है। तो सबसे पहले बात करते हैं उन्नीस एक ए के। उन्नीस एक ए के बारे में बात करें, ये बात करता है भाषण और अभिव्यक्ति के बारे में बात करता है। भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी कि right to freedom of expression. ये जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात करता है, कोई भी व्यक्ति कहीं भी भाषण दे सकता है, कुछ भी एक्सप्रेशन यानी अभिव्यक्ति कर सकता है, कुछ भी लिख सकता है, बोल सकता है। तो ये बात करता है उन्नीस एक ए। उन्नीस एक किसकी बात करता है? Right to freedom of expression की बात करता है। फिर उन्नीस एक बी किसके बारे में बात करता है? उन्नीस एक बी बात करता है संघ बनाने के बारे में। कोई भी व्यक्ति यूनियन बना सकता है, संघ बना सकता है, ये बात करता है उन्नीस एक बी। उन्नीस एक सी किसके बारे में बात करता है? उन्नीस एक सी बारे में बात करता है कोई भी व्यक्ति वो शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर सकता है, आंदोलन कर सकता है और कुछ सरकार के विरुद्ध एकत्रित हो सकता है। तो ये बात की जा रही है उन्नीस एक सी में। बी में बात की जाए संघ बनाने की, सी में बात की जाए प्रदर्शन किया जा सकता है, आंदोलन किया जा सकता है, इकट्ठा भी हो सकते हैं लोग। फिर डी, डी किसके बारे में बात करता है? डी है ना, आप है ना घूम सकते हो, ये मूवमेंट की बात करता है, घूमने का अधिकार है, कोई भी व्यक्ति कहीं भी देश में घूम सकता है। और बात लास्ट में करते हैं ई के बारे में, ई बात करते हैं आप देश में कहीं भी बस सकते हो, निवास कर सकते हो। तो ये हमने देख लिए चार अधिकार, पांच अधिकार देखे। ए, ए बात करता है स्वतंत्रता का अधिकार है, आप कुछ भी भाषण बोल सकते हो, अभिव्यक्त कर सकते हो, ये बात करता है उन्नीस एक ए। उन्नीस एक बी के बारे में बात करें तो आप संघ बना सकते हो, आपके पास में संघ बनाने का अधिकार है। फिर उन्नीस एक सी के बारे में बात करें, सी में क्या है, प्रदर्शन कर सकते हो, डिमॉन्स्ट्रेशन, आंदोलन कर सकते हो, एजिटेशन, सार्वजनिक सभा आयोजित कर सकते हो, पब्लिक मीटिंग कर सकते हो, यानी कि एकजुट हो सकते हो, बैठ सकते हो, ये कर सकते हो। ये कौन सा अधिकार है? ये हमारा है उन्नीस एक सी के बारे में बात की गई है। फिर डी की में हमने देखा था, ये उन्नीस एक सी की हमने अभी देख लिया, हिंदी मीडियम आप भी देख लो। फिर हमने देखा था उन्नीस एक डी, उन्नीस एक डी में क्या था, उन्नीस एक डी में साफ साफ लिखा था कि आप किसी भी देश में कहीं भी घूम सकते हो, किसी राज्य की कार्रवाई के खिलाफ, इसमें ये देखो ये वर्ड याद रखना, ये है ना हमें राज्य के खिलाफ कार्रवाई है ना, राज्य नहीं रोक सकता। आप है ना देश के किसी भी भाग में जा सकते हो, राज्य हमें नहीं रोक सकता है, बट आप किसी व्यक्ति के घर में जाओ तो व्यक्ति आपको रोक सकता है ये करने से। ऐसा नहीं कि मेरा मन चाहे मैं किसी व्यक्ति के घर में घुस गया, किसी व्यक्ति की कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी थी उसमें घुस गया, तो आपको प्राइवेट प्रॉपर्टी में घुसने से रोका जा सकता है, बट राज्य ये नहीं रोक सकता है, निजी व्यक्ति रोक सकता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। प्राइवेट पर्सन है वो रोक सकता है, पब्लिक कोई भी अथॉरिटी वो आपको रोक नहीं सकती देश के किसी भी भाग में जाने के लिए। अगर वो पब्लिक प्रॉपर्टी तो उसमें जाने से आपको रोका नहीं जा सकता है। इसमें भी कुछ बात आए जैसे कि आर्मी एरिया वगैरह वहाँ नहीं जा सकते, तो हम बाद में देखेंगे, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन को बाद में देखेंगे। ये एक चीज़ और ध्यान रखना, ये केवल नागरिक यानी सिटीजन के बारे में बात कर रहा है। ये सिटीजन और कंपनी के जो शेयर धारक होते हैं, शेयर धारक शेयर होल्डर हम ही होते हैं, तो ये सिटीजन के बारे में बात करता है, शेयर होल्डर के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर विदेशी व्यक्ति आके ये नहीं बोल सकता, कोई फॉरेनर आके ये नहीं बोल सकता कि हमें तो है ना आपकी पुलिस थाने में जाना है या फिर यहाँ जाना है, मतलब कोई भी विदेशी आके ये नहीं बोल सकता। ये नागरिकों के बारे में, ये अधिकार है हमारे नागरिकों के हैं, विदेशी व्यक्ति नहीं बोल सकता। कोई कंपनी जो होती है ना वो भी ये सारी चीज़ें नहीं बोल सकती। ऐसे कंपनी नहीं, ऐसे एरिया में जाके नहीं, ऐसा कोई जंगली एरिया है वहाँ जाके बोल हम तो यहाँ पे जाके कंपनी खोलेंगे, तो ये चीज़ें नहीं की जा सकती है। तो ये डी में दे रखा है। फिर डी में साथ साथ निवास करने का भी आधार अधिकार दे रखा है। ई में हम बात करें, ई ई में है ना किसी भी देश में आप किसी भी जगह जाके बस सकते हो, तो निवास करने का भी अधिकार है वो ई में दे रखा है। तो ये तो हमने देख लिया है अधिकारों के बारे में। अब इस पे है ना कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन भी है, जैसे कि हम पहले की बात करी थी उन्नीस एक वन की बारे में बात करी, उस पर क्या रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाए जाते हैं। उन्नीस एक पे रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं कि आप है ना ये तो बोल रहे हो कि हम है ना देश में कहीं भी घूम सकते हो, भ्रमण कर सकते हो, हम कहीं भी बैठ सकते हैं, बट इसमें रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है आर्टिकल उन्नीस दो तहत लगाए जा सकते हैं। क्या क्या किन किन आधारों पर रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं, इन इन आधारों पर रिस्ट्रिक्शन लगाए जाते हैं। क्या क्या है, भारत की संप्रभुता और अखंडता की बात आती है, सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी की बात हो, राज्य की सुरक्षा सिक्योरिटी ऑफ स्टेट की बात हो, विदेशी राज्यों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध हो, पब्लिक व्यवस्था हो यानी कि पब्लिक व्यवस्था की पब्लिक ऑर्डर की बात हो, नैतिकता की बात हो, न्यायालय की अवमानना की बात हो, मानहानि की बात हो, कोई व्यक्ति किसी को अपराध के लिए उकसा रहा हो, इन आधारों पर आपके है ना भाषण और अभिव्यक्ति की जो अधिकार है जो कि उन्नीस एक ए में दे रखा है, उसको उन्नीस एक उन्नीस दो के तहत उसे प्रतिबंध किया जा सकता है। ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के ग्राउंड है। इसके आधार पर क्वेश्चन बन सकता है कि इन इन ग्राउंड के आधार पर उन्नीस एक में प्रतिबंध लगाया जा सकता है, तो हाँ प्रतिबंध लगाया जा सकता है। कौन कौन से ग्राउंड है, ये ग्राउंड याद रखना, इन ग्राउंड को रट लेना। Sovereignty, integrity, security, friendly relation, public order, decent morality, contempt of court, defamation, ये सारी चीज़ें ना, ऑफेंस है, कोई ऑफेंस के लिए उकसाना, इन चीज़ों के आधार पर जो है आर्टिकल उन्नीस एक ए के तहत रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है। अब हम बात करेंगे उन्नीस एक बी के बारे में। उन्नीस एक बी पे किस आधार पर रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं? बी में बात क्या हो रही थी? बी में बात हो रही थी कि आप है ना संघ बना सकते हो, यूनियन बना सकते हो, पर यह है ना ये यूनियन है ना शांतिपूर्ण होना चाहिए, इसमें किसी को चैलेंज नहीं होना चाहिए। साथ में ये होना चाहिए कि सरकार के निर्णयों के खिलाफ है और कोई पब्लिक प्राइवेट को काम कर रहा है उसके खिलाफ ये नहीं होना चाहिए, और ये शांतिपूर्ण भी होना चाहिए। तो अगर शांतिपूर्ण नहीं है तो इस, इस यूनियन को बंद कर दिया जा सकता है, रुकवाया जा सकता है। तो बी में रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन क्या है, ये शांतिपूर्ण तरीके से होना चाहिए। अब है सी के बारे में बात करते हैं। उन्नीस एक सी ये बात करता है आप प्रदर्शन कर सकते हो, आंदोलन कर सकते हो, सार्वजनिक सभाएं कर सकते हो। ये चीज़ अभी हमने तीनों देखी, डिमॉन्स्ट्रेशन, एजुकेशन और पब्लिक मीटिंग, ये तीनों चीज़ें तो कर सकते हो। बट हमारा एक फंडामेंटल ड्यूटी है, पचास मतलब इक्यावन ए में दे रखा है फंडामेंटल ड्यूटी। हमारे जो फंडामेंटल ड्यूटी कहता है हम वॉयलेशन न करें, हम है ना अहिंसा नहीं करें, हिंसा का सहारा नहीं ले सकते इसके लिए। तो उन्नीस एक सी पर है ना फिफ्टी वन ए के तहत हम रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं कि हिंसा का सहारा लिया तो आपकी ये सारी चीज़ें ना इसे रोक दी जाएगी, प्रदर्शन नहीं कर पाओगे, आंदोलन नहीं कर पाओगे, तो हिंसक चीज़ें नहीं कर सकते हो। उन्नीस एक सी पर किस आधार पर रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हो, हिंसा का सहारा नहीं लेना है। ए पे कैसे सहारा लगाया था हमने, ए पे लगाया था, पब्लिक ऑर्डर देखा था, वो और भी कई सारी चीज़ें देखी थी, किसी को भी उकसा रहे हो और फ्रेंडली नेचर के बारे में बात हो रही हो, न्यायालय की अवमानना के बारे में बात हो रही हो, किसी विदेशी राज्य के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध के बारे में बात हो रही है, देश की इंटीग्रिटी की बात हो रही हो, संप्रभुता की बात हो रही है, सुरक्षा की बात हो रही है, तो एक के आधार पर बी शांतिपूर्ण तरीके से होना चाहिए, सी भी शांतिपूर्ण तरीके से होना चाहिए। डी में क्या देखा था हमने, डी में देखा था कि आप देश में कहीं भी, भी घूम सकते हो, आपका अधिकार है कि आप देश में कहीं भी, भी घूम सकते हो, मूवमेंट कर सकते हो, बट इस पर भी रोक लगाई जा सकती है। कैसे रोक लगाई जा सकती है, आप है ना कुछ ऐसी जगह नहीं जा सकते जो कि है ना शेड्यूल ट्राइब के अंतर्गत आती है, ऐसा एरिया जो शेड्यूल ट्राइब का है वहाँ पर आप नहीं जा सकते हो, तो गवर्नमेंट इस पर रोक लगा सकती है। जैसे कि इसमें दो डायमेंशन है, दो आयाम है। कौन कौन से दो आयाम है? एक व्यक्ति को देश के भीतर घूमना है, देश के भीतर तो आपको घूमने की आवाजाही की है उसकी तो रक्षा कर लेगा उन्नीस एक में, पर किसी व्यक्ति को देश के बाहर जाना है, देश के बाहर जाना उन्नीस में ही नहीं होगा, ये इक्कीस के तहत होगा। आर्टिकल इक्कीस क्या कहता है, किसी भी व्यक्ति के पास में ना जीवन जीने का अधिकार है। तो अगर किस आपको देश के बाहर जाना है तो आपको आर्टिकल उन्नीस की तरह नहीं बचाया जाएगा, इक्कीस के तहत बचाएगा। इक्कीस में क्या कहता है, इक्कीस में साफ साफ कहा जाता है कि किसी व्यक्ति को जीवन जीने का अधिकार है, तो आप देश के बाहर जाने हो तो आपको आर्टिकल इक्कीस के तहत बचाया जाएगा, ना कि उन्नीस के तहत। उन्नीस के पास तो आपका अधिकार, तो आप मूवमेंट कर सकते हो पर देश के भीतर कर सकते हो। ऐसा नहीं कि मैं देश के बाहर जाके बोलूँ नहीं मेरे को बचा लो, या मेरे को देश के बाहर किसी भी जगह पर जाने का अधिकार है, वापस आने का अधिकार है, नहीं, वो उन्नीस के तहत नहीं है।
तो उन्नीस पे भी रिस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है। उन्नीस पे जो रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं वो दो चीज़ों के आधार पर, एक तो आम जनता का हित है, ऐसी जगह है जहाँ पर आप जैसे कि कोरोना वायरस था तो कोरोना वायरस में आपके जो अधिकार थे उसे रोका जा सकता था क्योंकि पब्लिक इंटरेस्ट की बात आती है। साथ ही साथ जो शेड्यूल ट्राइब होते हैं उनके हितों की रक्षा करने के लिए भी उस जगह पर जाने पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि नैतिकता की देखने के लिए पब्लिक हेल्थ को देखते हुए जो वेश्यावृत्ति उसे रोका जा सकता है, जो ऐसे लोग होते हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह जाने से रोका जा सकता है। तो ये है पब्लिक ऑर्डर के लिए इन चीज़ों पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है। सेम जो हमने बात करती किसी स्थान पर निवास करने, उसे भी पब्लिक ऑर्डर को देखते हुए रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं। तो हमने देखा था उन्नीस एक ए, उन्नीस एक बी, एक बात करता है भाषण और अभिव्यक्ति की, इस पर रोक लगाई जा सकती है, पब्लिक ऑर्डर हो या फिर जो संप्रभुता हो, सुरक्षा हो, उस आधार पर। फिर बी देखा था संघ बना सकते हो, संघ के आधार पर कैसे शांतिपूर्ण होना चाहिए संघ। फिर हमने सी देखा था, सी कैसे होता है, एकत्रित हो सकते हो, प्रदर्शन कर सकते हो, आंदोलन कर सकते हो, ये सारी चीज़ें शांतिपूर्ण होनी चाहिए। फिर हमने डी देखा था घूम सकते हो, बट ये घूमना है ना, ये एक तो एस सी एस टी के एरिया में नहीं घूम सकते हो, और साथ ही साथ में है ना ऐसी बात होनी चाहिए जो कि पब्लिक हेल्थ का बात ना हो, पब्लिक इश्यूज ना बन जाए, तो आप घूम भी सकते हो। फिर बसने का अधिकार है, बट ये भी शांतिपूर्ण तरीके से होना, इसमें भी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं। तो ये हमने पांच आर्टिकल देख लिए। अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट आर्टिकल ये है कि ये काफ़ी मेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है कि लास्ट दस सालों में इंटरनेट बैन हुआ है, सबसे ज़्यादा जो इंटरनेट बैन किया गया वो भारत में किया गया। काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, तो मेंस के लिए आप इसे देख लेना। ये हमारे Telegram चैनल में मिल जाएगा जहाँ पर हमने एडिटोरियल फॉर्म में इसे दे रखा है। तो और नेक्स्ट आर्टिकल के बारे में बात करें, ये कॉल के संबंधित है, ये भी मेंस के लिए महत्वपूर्ण है, तो ये भी आपको मिल जाएगा Telegram चैनल में, ये भी आप जरूर देख लेना। उसके बाद में डब्ल्यू टी ओ के बारे में बात कर लेते हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित, ये प्रीलिम के लिए भी इंपॉर्टेंट है और मेंस के लिए भी है। न्यूज़ में क्यों था, न्यूज़ महत्वपूर्ण है नहीं अभी, कुछ भारत के साथ में गठबंधन वगैरह कुछ हुआ है तो न्यूज़ नहीं है। हम देख लेते हैं डब्ल्यू टी ओ के बारे में। डब्ल्यू टी ओ इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना हुई थी। क्या हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे से पहले एक संस्था थी गेट थी, गेट जिसकी फुल फॉर्म क्या थी? General agreement on trade and traffic, ये गेट की फुल फॉर्म है। ये डब्ल्यू टी ओ से पहले था, डब्ल्यू टी ओ से पहले एक गेट बना हुआ था। गेट अपना काम सही से कर, कर नहीं था, कर नहीं रहा था, इसलिए डब्ल्यू टी ओ बनाया गया था। गेट की फुल फॉर्म क्या है? General agreement trade and traffic, ये गेट था जो कि उन्नीस सौ चौरानवे से पहले था। उन्नीस सौ पंचानवे में डब्ल्यू टी ओ बनाया गया था। गेट की एक उरुग्वे राउंड हुआ था, मतलब उरुग्वे में गेट की एक बैठक हुई थी, तो उस बैठक में गेट को हटा दिया गया और डब्ल्यू टी ओ का निर्माण हो गया। तो ये डब्ल्यू टी ओ से पहले का जो गेट वगैरह था इसके बारे में याद नहीं रखना है, याद नहीं रखना है, क्योंकि यूपीएससी इतना पुराना डेटा नहीं पूछेगा, इतना ध्यान रखना चाहिए डब्ल्यू टी ओ से पहले एक, एक जो संगठन था जिसका नाम था गेट, और अभी डब्ल्यू टी ओ स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। डब्ल्यू टी ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है ये याद रखना। डब्ल्यू टी ओ का हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। काम क्या करता है ये, जो ट्रेड से रिलेटेड जितने भी व्यापार से संबंधित जितने भी डिस्प्यूट होते हैं, जितने भी विवाद होते हैं, उनको निपटान करने वाला एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। जितने भी व्यापार से संबंधित जो भी प्रॉब्लम होती है उनको निपटान करने वाला एकमात्र वैश्विक संगठन है जो कि इसका निपटान करते हैं। हेडक्वार्टर हमने देख लिया है, ये क्या चीज़ है, ये चीज़ हमें याद रखने की जरूरत नहीं। इसका महानिदेशक कौन है, एक मेंबर कितने, एक सौ चौंसठ इसके सदस्य है।
भारत इसका सदस्य है, ये चीज़ याद रखना, भारत इसका मेंबर है, आपको पता ही होगा, याद रखने की जरूरत नहीं है। एक सौ चौंसठ सदस्य, ये भी याद रखना। उन्नीस सौ पंचानवे में बैठक हुई थी और इसकी स्थापना हुई थी मराकश समझौते के तहत, इससे पहले गेट था, ये सारी चीज़ें याद रखना। जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका जो हेडक्वार्टर है, ये चीज़ें भी याद रह जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं I F I F D A के बारे में। I F D क्या है? देखो डब्ल्यू टी ओ है ना, उसके तहत अलग अलग एग्रीमेंट होते हैं। तो ये एक एग्रीमेंट है, इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन डेवलपमेंट। ये एग्रीमेंट किसका है? डब्ल्यू टी ओ का। तो इसमें मुद्दा क्या हुआ, दो हज़ार सत्रह में है ना, जो डेवलपिंग कंट्री यानी कि जो विकसित देश है, जो विकासशील देश है, और एक कम विकसित देश है जो लिस्ट डेवलप कंट्री है, दो चीज़ें होती है। एक होता है डेवलप कंट्री होता है जैसे अमेरिका वगैरह, एक होता है डेवलपिंग कंट्री जैसे भारत वगैरह, और तीसरे होते हैं लीस्ट डेवलपिंग, ये होते हैं जो अफ्रीकी कंट्रीज है। अब ये डेवलप कंट्री को हटा दो, डेवलपिंग कंट्री और लीस्ट डेवलपिंग कंट्री होते हैं विकसित देश और विकासशील देश और कम विकसित देश। इन दोनों देशों ने मिलकर निवेश को बढ़ाने के लिए, इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए एक एग्रीमेंट किया था दो हज़ार सत्रह में। इस एग्रीमेंट का नाम था I F D, investment facilitation for development, ये एग्रीमेंट था। चीन ने इसमें भूमिका निभाई और चीन इसको लीडरशिप की। तब सत्तर देशों ने चीन का सामना किया, समर्थन किया। चीन ने कहा था कि जो गरीब देश है, जो विकसित देश है, जो विकासशील देश है, उनको आगे आना चाहिए और निवेश है इसको बढ़ाना चाहिए। इसमें चीन के भी कुछ लाभ थे, बट कुछ देशों ने इसका विरोध किया। आज एक सौ बीस इस देश समर्थन कर रहे हैं, कुछ देश इसका विरोध कर रहे हैं। विरोध क्यों कर रहे हैं? जैसे भारत विरोध कर रहा है, अमेरिका विरोध कर रहा है। अमेरिका का कहना है कि चीन है ना अभी एक डेवलप कंट्री है, मतलब विकसित देश बन चुका है, तो चीन को है ना ऐसे खुद को विकासशील देश नहीं बोलना चाहिए और इस प्रकार के जो समझौते है इससे बचना चाहिए। भारत का कहना है कि चीन जो ये जो लेके आ रहा है, इसमें चीन का खुद का जो हित है ना उसको पूरा करने की चीन देख रहा है। चीन का क्या हित है? चीन अब छोटे छोटे देश है उनको पहले आगे बढ़ाएगा, उनको उकसाएगा, आप आ जाओ निवेश बढ़ाते हैं, फिर वहां जाके उनको निवेश करेगा, निवेश के नाम पे उनको क्या देगा, लोन देगा, बाद में लोन की टर्म बढ़ा देगा और कैसे भी करके उन पर कब्जा कर लेगा। तो भारत इससे नाखुश है कि चीन है ना अपना एक एजेंडा है, वो एजेंडा थोपने की बात कर रहा है। तो भारत इससे खुश नहीं है, भारत ने इसका विरोध भी किया है, सिंगापुर वगैरह इनके देशों द्वारा विरोध किया गया था। तो ये I F D क्या है, I F D का इतना ध्यान रखना, I F D एक डब्ल्यू टी ओ का एग्रीमेंट है, दो हज़ार सत्रह में स्टार्ट किया गया था, दो हज़ार बीस तेईस में इसे पूरा कर लिया गया। इसमें जो देश है चाइना की लीडरशिप में था, सत्तर देश है, आज एक सौ बीस समर्थन कर रहे हैं, ये थोड़ा बहुत ध्यान रखना। तो ये आर्टिकल पूरा इससे संबंधित है। ये जो आर्टिकल है पीले वाला, ये तो हमने देख लिया है। एन आई ए से संबंधित है आर्टिकल है कि बेंगलोर में अटैक किया था, एक बॉम्ब ब्लास्ट किया था, उसे पकड़ लिया गया, तो ये भी आर्टिकल है, इसे देख सकते हो, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। नेक्स्ट आर्टिकल की बात करें, नेक्स्ट है हेपेटाइटिस बी से संबंधित। ये जो आर्टिकल है ये न्यूज़ में क्यों है? हेपेटाइटिस बी ये बीमारी है, इससे संबंधित है। दिल्ली का एक अस्पताल है या गंगाराम अस्पताल का नाम है, इन्होंने कहा कि हेपेटाइटिस बी है, इसके बारे में लोगों को ज़्यादा जानकारी है नहीं, तो न्यूज़ हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है, हम देखेंगे भी नहीं। हम बात कर लेते हैं हेपेटाइटिस की बारे बी के बारे में। हेपेटाइटिस बी है क्या, परिभाषा के बारे में बात करें तो हेपेटाइटिस बी यानी कि यकृत होता है, जिसे लीवर कहा जाता है, लीवर हिंदी में कहा जाता है यकृत, इसमें सूजन आ जाता, लीवर में सूजन आ जाना यानी यकृत में सूजन आ जाना ही हेपेटाइटिस है।
इंग्लिश मीडियम देख लो, हिंदी मीडियम देख लो। Hepatitis is inflammation in liver, liver में सूजन आ जाना, इन्फ्लेमेशन का मतलब होता है सूजन आना, लीवर का मतलब होता है यकृत, लीवर में सूजन आ जाना क्या है, हेपेटाइटिस है। तो ये चीज़ याद रखना, लीवर में सूजन आ जाती है जिसके कारण हेपेटाइटिस होती है। तो हेपेटाइटिस का आपको मतलब समझ में आ गया, ये क्या होता है, लीवर में सूजन आता है, तो लीवर से संबंधित ये रोग है, पहली चीज़ तो समझ में आ जाना। फिर ये तीव्र भी होता है, मतलब तेज भी होता है, फास्ट एकदम होता है, एक शॉर्ट टर्म के लिए भी होता है, लॉन्ग टर्म के लिए भी होता है। ये तीव्र भी होता है, धीरे भी होता है, शॉर्ट टर्म के लिए भी होता है, लॉन्ग टर्म के लिए होता है। अब हम इसके कारण भी देखेंगे, फिर देखेंगे इसके प्रकार। कारण के बारे में बात करें तो अलग अलग कारण हो। सबसे पहले ये एक वायरल डिजीज यानी कि वायरस से होता है। हेपेटाइटिस भी एक जो हेपेटाइटिस जितनी भी बीमारियां हैं, हेपेटाइटिस में A B C D E अलग अलग है, उसमें हेपेटाइटिस एक वायरस से होने वाली बीमारी है, यानी कि वायरल डिजीज है। इसमें ए बी सी डी अलग अलग होते हैं। कारण क्या है, एक एल्कोहलिक हेपेटाइटिस होता है जो कि एल्कोहल के कारण होता है। फिर एक विषाक्त हेपेटाइटिस जिसे कहा जाता है, जो पॉइजन होता है उसके कारण होता है, मतलब जहरीले जो आप पदार्थ पीते हो, रसायन वगैरह होते हैं उनके कारण होता है, उसे विषाक्त हेपेटाइटिस कहा जाता है। फिर ऑटो इम्यून हेपेटाइटिस होता है, ये किससे होता है, जो आपकी जो इम्यून सिस्टम है ना वो हमला कर देता है, अटैक कर देता है, किस पे, आपका जो लीवर है उस पर अटैक कर देता है, तो इसे ऑटो इम्यून हेपेटाइटिस कहा जाता है। तो ये हमने देख लिया, अल्कोहल से होता है, आपने जो रसायन वगैरह होता है, केमिकल वगैरह, उनका यूज़ करने से ये सारी चीज़ें हो जाती है हेपेटाइटिस। अब हमें हेपेटाइटिस के प्रकार देखेंगे, टाइप क्या क्या हेपेटाइटिस के होते हैं। हेपेटाइटिस के अलग अलग टाइप है, hepatitis A, hepatitis B, C, D, E. इनमें कुछ कुछ चेंजिंग होते हैं। क्या क्या चेंजेस होते हैं? हेपेटाइटिस ए में क्या चेंज होता है, ये थोड़ा तीव्र होता है, होता है ये भी लीवर में है, ये सारे देखो एक तो लीवर में होते हैं सारे। एक संक्रामक, संक्रामक मतलब होता है कंटीजीनियस, कंटीजीनियस का मतलब होता है एक इंसान से दूसरे इंसान में होने वाली जो बीमारी है उसे संक्रामक या कंटीजीनियस बीमारी कहा जाता है। तो ये सारे जो है संक्रामक है, एक इंसान से दूसरे इंसान में होता है। इनमें से ये ए बी डी ई इनकी वैक्सीन अवेलेबल है, ई की कोई वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, ये चीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ई सी है ना, सी की कोई वैक्सीन अवेलेबल नहीं है, ये चीज़ याद रखना, इस पर यूपीएससी ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ चुका है। ए के बारे में देखा काफ़ी तीव्र होता है, इसके सिम्टम क्या है, सिम्टम क्या है, बुखार आता है, आपकी उल्टियाँ होती है, ये किसमें ए में देखे बुखार होते है, उल्टियाँ आती है। कैसे फैलता है ये, जो सिरंज वगैरह है, ब्लड वगैरह है, उसका यूज़ करने से, किसी व्यक्ति को यूज़ की हुई सिरंज है, ब्लड है, उसको यूज़ करने से ये हो जाता है। बी कैसे हो जाता है, ये देखो कि उल्टी होती है इसमें, मतलब बुखार आता है, गंभीर कमजोरी होती है, ये देखता है, इसमें पेट दर्द भी होता है, पीलिया जो होता है जॉन्डिस वो भी हो जाता है, खास करके युवाओं में होता है। हम बात करते हैं ए के बारे में। बी के बारे में बात करें तो बी किससे होता है, बी होता है इसमें बी वायरस के कारण होता है। ये भी एक कॉन्टिन्यूस यानी संक्रामक बीमारी, एक इंसान से दूसरे इंसान में फैली। ये जो इंसान देखो मेरे को घाव लगे हुए हैं, अगर मेरे को टच में आ जाएगा तो ये उसमें भी हो जाएगा, तो ये फैल घाव के कारण फैलती है। इसमें पेट दर्द होता है, थकान होता है, इसमें भी जॉन्डिस होता है। सी के बारे में बात करें तो सी लीवर में होता है, वो सारे लीवर में ही होते हैं, हमने देख लिए, सारे कॉन्टेजियस है, ये भी देख लिए। ये कैसे होता है, सुइयों के कारण, मतलब जो भी इंसान है उसको सुई दी है वो उससे फैल के दूसरे में हो जाएगा। बर्थ के टाइम भी हो सकता है, और जो लार्वा वगैरह होता है, तरल पदार्थ होता है जो होते हैं, उसके कारण भी फैलता है। डी कैसे फैलता है? डी वही जो गंभीर होता है, ये काफ़ी तीव्र होता है, ये रक्त है, ब्लड वगैरह उनसे फैलता है। डी है वो बी के जिस तरह फैलता है। डी है कैसे फैलता है? जैसे बी फैलता है वैसे डी फैलता है, और ई ए की तरह फैलता है। ए ई सेम है, डी और बी सेम है, सी सबसे अलग है ना, सी की कोई वैक्सीन है, सी सबसे अलग है। तो ये चीज़ आप याद रखना, ई और ए समान है, डी बी समान है, सी सबसे अलग है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। अब 2020 में इसके लिए जो अमेरिका के हार्वे थे, अल्टर हार्वे, और जो माइकल हॉटन थे, इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था क्योंकि इन्होंने इसके लिए काफ़ी अच्छा काम किया था। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था हेपेटाइटिस बी से संबंधित। नेक्स्ट आर्टिकल की बात करें तो नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो प्रिवेंटिव, प्रिवेंटिव डिटेंशन से संबंधित है, यानी कि निवारक कानून से संबंधित है। ये जो आर्टिकल है ना, ये पॉलिटी का है, एक बहुत बड़ा टॉपिक कवर हो जाएगा, काफ़ी अच्छा आर्टिकल है। तो सबसे पहले न्यूज़ में क्यों है, देखो ये न्यूज़ है ना, आप मेंस में यूज़ कर सकते हो as a court. Supreme court में अभी मामला गया था, जो नेथाथन बेंजू बनाम तेलंगाना स्टेट का एक मामला था, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आप छोटी मोटी बातों के लिए बार बार जो ये निवारक कानून है, निवारक हिरासत है, जिसे प्रिवेंटिव डिटेंशन भी कहा जाता है, पीडी बोलूंगा मैं बार बार, प्रिवेंटिव डिटेंशन का यूज़ करते हो ना, ये गलत चीज़ है। आप कानून व्यवस्था आपसे संभलती नहीं है, इसका बहाना दे के आप इसका मिसयूज़ करते हो, निवारक हिरासत का मिसयूज़ करते हो, तो ये चीज़ें गलत है। तो आप ये लिख सकते हो मेंस में कि ये जो कानून है उसका बार बार मिसयूज़ किया जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि अगर कानून व्यवस्था बनाए रखना है ना, वो किसकी जिम्मेदारी है, वो जिम्मेदारी कोर्ट की है, सॉरी पुलिस की है या गवर्नमेंट की है। अगर वो कानून व्यवस्था नहीं बना रख सकती है तो ये पुलिस की या जो भी गवर्नमेंट है उनकी नाकामी है, इसके लिए वो इसका यूज नहीं कर सकते। तो मेंस में आप इसे यूज़ कर सकते हो। प्रिवेंटिव डिटेंशन यानी निवारक निरोध के बारे में बात करें तो क्या होता है निवारक निरोध? इसे शक के आधार पर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है। उचित संदेह, ये वर्ड याद रखना, उचित संदेह के आधार पर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है। जैसे किसी गवर्नमेंट है, उनको लगता है कि कोई व्यक्ति है, ए नाम का कोई व्यक्ति है, ये भविष्य में कोई गुनाह कर सकता है, गवर्नमेंट को लगा ये व्यक्ति है कोई बम ब्लास्ट कर सकता है या फिर कोई भी गुनाह कर सकता है, पब्लिक व्यवस्था उसे खराब कर सकता है, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, इसे गिरफ्तार कर लेगी। किस आधार पर गिरफ्तार करेगी? गवर्नमेंट कहेगी भाई हमें ना डर है, हमें ऐसा संदेह है, उचित संदेह। उचित संदेह का मतलब होता है ऐसा नहीं कि आपको मन चाह कि किसी को गिरफ्तार कर लिया, नहीं, हमें संदेह है कि आप है ना कुछ ना कुछ दिक्कत कर सकते हो, इसलिए हम इस आधार पे आपको गिरफ्तार कर रहे हैं कि आप भविष्य में कोई कानून गिरफ्तारी कुछ दिक्कत करोगे, इसलिए हम आपको गिरफ्तार कर लेंगे, जिसे कहा जाता है प्रिवेंटिव डिटेंशन। आप भविष्य में कोई गुनाह कर लोगे तो आपको संदेह के आधार पर, शक के आधार पर गिरफ्तार करना, ये कहलाता है प्रिवेंटिव डिटेंशन, या इसे निवारक हिरासत भी कहा जाता है। अब निवारक हिरासत है ना, ये कानून के बारे में कुछ नियम भी है।
केंद्र सरकार यानी कि संसद है वो भी इस पे कानून बना सकती है, और राज्य विधानमंडल है वो भी इस पे कानून बना सकता है। संसद और राज्य विधानमंडल दोनों इस पे कानून बना सकता है, यानी पार्लियामेंट और जो स्टेट असेंबली है वो दोनों इस पे कानून बना सकते हैं। जो पार्लियामेंट के हैं वो कहाँ का लागू होंगे? जब बात आती है देश की सुरक्षा के बारे में बात आती है, देश की सिक्योरिटी के बारे में बात करती है, बड़े लेवल की बात आती है, वहाँ पे पार्लियामेंट के कानून काम आएंगे। और जहाँ पब्लिक ऑर्डर के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पर पार्लियामेंट और स्टेट असेंबली दोनों के कानून काम आएंगे। इससे संबंधित ये दोनों ही कानून बना सकते हैं। अब हमारे संविधान में भी कुछ प्रावधान दिए गए हैं। कुछ पहले तो एक्ट देख लेते हैं, इससे संबंधित कुछ अधिनियम भी बनाए गए हैं, जैसे कि नेशनल सिक्योरिटी अधिनियम है, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम है जो कि प्रिवेंटिव डिटेंशन से संबंधित है, जो उन्नीस सौ अस्सी में बनाया गया था। फिर इसे रोकने के लिए यूएपीए है, गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम है, अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट उन्नीस दो हज़ार उन्नीस ये भी है। राज्यों के कुछ एक्ट है जैसे आंतरिक सुरक्षा अधिनियम, ऐसे राज्यों के कुछ अधिनियम है जो इसे रोकने का काम करते हैं। इसके अलावा संविधान में भी प्रावधान है। संविधान में जो अनुच्छेद बाईस है उसमें निवारक हिरासत के बारे में दे रखा है। बाईस में जो बाईस तीन है उसमें कहा गया है किसी व्यक्ति को हिरासत में लिया जा सकता है, किसको? राज्य की सुरक्षा को बनाए रखने के लिए। राज्य की सुरक्षा को बनाए रखने के लिए निवारक हिरासत में किसी व्यक्ति को ले लिया जा सकता है, ये बाईस तीन में कहा गया है। बाईस चार में कहा गया है किसी व्यक्ति को निवारक हिरासत में आप ले सकते हो। गवर्नमेंट ने चाहा किसी व्यक्ति को दिक्कत आ रही थी तो आपने शक के आधार पर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया। ये जो गिरफ्तारी है ये तीन महीने से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी किसी व्यक्ति को तीन महीने से ज़्यादा समय तक निवारक हिरासत में, यानी कि जो प्रिवेंटिव डिटेंशन उसके तहत हिरासत में नहीं रखा जा सकता। अगर किसी व्यक्ति को तीन महीने से ज़्यादा समय के लिए रखना है तो इसके लिए एक एडवाइजरी बोर्ड होगा, एक एडवाइजरी बोर्ड होगा। इसमें कौन मेंबर होंगे? इसमें हाई कोर्ट की, या तो हाई कोर्ट के जज है या हाई कोर्ट के जज को बनने के लिए क्वालिफाई करने के लिए, मतलब आईएएस के बनने के लिए कुछ क्वालिफिकेशन होती है, वैसे वैसे हाई कोर्ट के जज के लिए कुछ क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो ये जो सलाहकार बोर्ड है, जो एडवाइजरी बोर्ड है, इसका जो मेंबर होंगे ना वो हाई कोर्ट के जज बनने के लिए कैपेबल होनी चाहिए, उनके पास इतनी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो वो बंदा है, वो व्यक्ति है, वो हाई कोर्ट के सलाहकार बोर्ड जो है सलाहकार बोर्ड है उसका सदस्य होगा, और वो अगर बोलेगा सलाहकार बोर्ड तो ही तीन महीने से ज़्यादा इसको प्रिवेंटिव डिटेंशन में रखा जा सकता है। समझ में आई? पहला तो बाईस तीन बात करता है कि किसी व्यक्ति को प्रिवेंटिव डिटेंशन में रखा जा सकता है। बाईस चार बात करता है कि अगर रखना है तो तीन महीने तक तो रखो, तीन महीने से अगर ज़्यादा रखना है आपको तो हमारा एक सलाहकार बोर्ड है, उससे सलाह लो। ये सलाहकार बोर्ड में कौन होता है? हाई कोर्ट के जज लेवल का कोई व्यक्ति होता है। ये काम इसकी सलाह लेने पर तीन महीने से ज़्यादा रख सकते हो। इसके अलावा बाईस सात में एक और बात की गई है, अगर संसद, अगर पार्लियामेंट को लगे कि कुछ परिस्थितियों में ये जो सलाहकार बोर्ड है इसकी सलाह नहीं ली है फिर भी तीन महीने से ज़्यादा रखना है, तो भी वो कानून बनाकर तीन महीने से ज़्यादा वो रख सकता है। यानी कि संसद चाहे तो बिना इसी सलाहकार बोर्ड की सलाह लिए तीन महीने से ज़्यादा रख सकता है। देखो घूम फिरा के बात वही आती है, पहले आप निवारक हिरासत में गिरफ्तार कर लो, तीन महीने से ज़्यादा रख लो, कोई दिक्कत नहीं, रख सकते हो। फिर रख तो लिया आपने, बट एक समस्या है कि तीन महीने से ज़्यादा रखो तो सलाहकार बोर्ड की सलाह ली, ठीक है हमने सलाह लेनी थी। अब एक और बात बोली घुमा फिरा के कि है ना, संसद चाहे तो इसकी सलाह भी नहीं ले सकती, तो बात तो वही रहेगी, कुल मिला के संसद के हाथ में सब कुछ है, वही बात रहेगी ना। तो वैसे इसे प्रिवेंटिव डिटेंशन ऐसे रख सकते हो। अब एक होती है प्यूनिटिव डिटेंशन, एक होती है प्रिवेंटिव। प्रिवेंटिव का मतलब होता है निवारक, जिसे हम पढ़ रहे थे अभी। प्यूनिटिव का मतलब होता है दंडात्मक, दंडात्मक, ठीक है। निवारक जिससे होता है शक के आधार पर गिरफ्तार करना, शक के आधार पर, ये प्रूफ के आधार पर गिरफ्तार करना। शक के किसी व्यक्ति को बिना इन्फॉर्म करे शक के आधार पर बिना वारंट के गिरफ्तार करना प्रिवेंटिव हो गया। इसमें है ना पहले इन्फॉर्म करना, प्यूनिटिव में पहले इन्फॉर्म करना होता है कि आपको क्यों गिरफ्तार कर रहे हो। फिर बात करें इसमें है ना व्यक्ति को चांस नहीं दिया जा सकता है कि आप अपने वकील से बात करो, आपकी जो लीगल अथॉरिटी उससे बात करो। इसमें सारे राइट होते हैं, वो लीगल अथॉरिटी से बात कर सकता है, वकील से बात कर सकता है। ये जो है ना ये ओनली सिटीजन के लिए नहीं, सॉरी ये सिटीजन के लिए भी है, ये जो बाहरी विदेशी होते हैं इन दोनों के लिए भी है, प्रिवेंटिव डिटेंशन की बात करें। और ये जो है ना प्यूनिटिव, ये ओनली सिटीजन के लिए, जो एनिमी एलियन होते हैं उनके लिए नहीं है। बाकी जो हमारे पाकिस्तान के लिए नहीं, बाकी सारे देशों के लिए थे। पाकिस्तान हमारा एनिमी है उनके लिए नहीं है, बाकी सारे देशों के लिए ये अवेलेबल है। तो ये हमने दोनों में डिफरेंस देख लिया। अब ये जो है ना प्रिवेंटिव डिटेंशन, इससे संबंधित सुप्रीम कोर्ट के कुछ फैसले भी है, तो इसे भी आप याद रख सकते हो। एक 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 गोपालन केस है, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये जो प्रिवेंटिव डिटेंशन है ये आवश्यक है क्योंकि संविधान हमारा जो देश है उसकी सुरक्षा के लिए आवश्यक हो जाता है। फिर खुदीराम केस है जो पश्चिम बंगाल से उन्नीस सौ, इसमें भी कहा जाता है कि इसकी जो प्रकृति है ना, ये कोई काम जो दोष हो रहा है, कोई भविष्य में ऐसी कुछ गलती ना हो, उसे रोकने के लिए जरूरी है। और सेम जो अकुल चंद्र है, इसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था इसे आप ऐसे मतलब आपको कुछ सजा दी जा रही है, नहीं आपको सजा नहीं दी जा रही कि भविष्य में कोई कुछ दिक्कत ना हो जाए, उस दिक्कत को रोकने के लिए, पब्लिक जो इश्यू ना हो जाए उसे रोकने के लिए इस प्रकार के फैसले जरूरी है। तो ये इससे संबंधित कुछ सुप्रीम कोर्ट के फैसले भी थे। ये पूरा हमारा आर्टिकल था प्रिवेंटिव डिटेंशन संबंधित। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो नीमू पदम दारचा रोड के बारे में। न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में सिंपल सा है कि जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है उनके द्वारा एक जो सीमा सड़क संगठन है उनके द्वारा एक रोड बनाई गई है। रोड कहाँ का बनाई गई है? रोड यहाँ पर है लेह, ऊपर देख लो, ठीक है। उसके नीचे यहाँ पर नीमू है, यहाँ पर पदम है, यहाँ पर देख लो ये सिलुमचा है और नीचे है मनाली। इनको जोड़ने के लिए एक रोड बनाई गई है। ये रोड है दो सौ अट्ठानवे किलोमीटर की है। सबसे पहली पॉइंट कौन बना रहा है इसे? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा इसे बनाया जा रहा है। क्या क्या चीज़ें करी जाएगी इस रोड के थ्रू? इसके रोड के थ्रू ये जो नीमू है ना, नीमू को जोड़ा जाएगा मनाली से। बेनिफिट क्या होगा? नीमू से मनाली के लिए रोड बन जाएगा, तो मनाली से लेह जाने के लिए रोड भी बन जाएगा। तो मनाली को लेह से जोड़ा जाएगा, ईजिली मनाली को लेह से जोड़ा जाएगा। यहाँ पे नीमू पॉइंट है जो कि श्रीनगर से दूर है। इससे पहले भी तीन दो ऐसे प्रोजेक्ट गवर्नमेंट ऑलरेडी चला जाएगी, चला चुकी है। दो कौन कौन से? एक श्रीनगर से लेह से जोड़ने के लिए रोड बन चुकी है, जो मनाली श्रीनगर और लेह को जोड़ेगी। दूसरी है वो मनाली से लेह जोड़ने के लिए। पहली है श्रीनगर, यहाँ श्रीनगर को लेह से जोड़ा गया, दूसरी है मनाली को लेह से जोड़ने के लिए। ये तीसरी है वो नीमू से लेह को मनाली से जोड़ेगी। तो इस प्रकार के तीन प्रोजेक्ट ऑलरेडी चला चुकी है। तो इन चीज़ों को याद रखना। लेह यहाँ पर है, यहाँ पर मनाली है। लेह मनाली के लिए पहले रोड बन चुकी है, श्रीनगर श्रीनगर और लेह के लिए भी रोड बन चुकी है। ये तीसरा प्रोजेक्ट है जो कि यहाँ पर लेह है, यहाँ पर मनाली है, यहाँ नीमू है। इन दोनों को जोड़ेगी तो इनडायरेक्टली ये भी जुड़ जाएगी, तो नीमू को मनाली से जोड़ेगी। तो ये चीज़ें आप याद रखना। यहाँ पर जो जास्कर रिवर आती तो जास्कर रिवर को पार करके ये जाएगा। तो जास्कर रिवर के बारे में भी देख लेते हैं। जास्कर रिवर जो कि यहाँ पर हमारी है कौन सी, इंडस रिवर। इंडस रिवर की एक ट्रिब्यूटरी है जो कि ईस्टर्न से नॉर्थ वेस्ट की ओर चलती है, बाद में जाके जम्मू कश्मीर में जाके ये किस में मिल जाती है, इंडस रिवर में मिल जाती है। तो इंडस की काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है। तो यहाँ पर कुछ पासेस भी बने हैं, पासेस के बारे में भी आप देख सकते हो। ये जास्कर रिवर के बारे में हमने देख लिया, इसके अलग अलग सोर्स है और इसकी हाइट देख ली। इंपॉर्टेंट क्या होगा, ये चौबीस घंटे ऑल वेदर कनेक्टिविटी प्रदान करेगी और जो जास्कर रेंज है ना, जास्कर रेंज में ये कनेक्टिविटी बेहतर करेगी, वहाँ पर आवाजाही बेहतर होगी, तो वहाँ की आर्थिक गतिविधि वो भी बढ़ेगी, तो इससे ये फायदे भी हो जाएंगे। तो ये हमने पूरा आर्टिकल देख लिया। नीमू, पद्म, दारचा, ये तीन सिटी का जो नाम है, लोकेशन है, इसको याद रखना। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल इससे संबंधित है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो मोहिनीअट्टम के बारे में। मोहिनीअट्टम के बारे में बात करें, न्यूज़ में क्यों है, न्यूज़ में इसलिए है कि जो केरला है, कर्नाटक की एक, केरल और कर्नाटक की एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है, डीम्ड यूनिवर्सिटी है, तो उसने अभी कलामंडलम है ना, उन्होंने पहले क्या होता था, ये जो मोहिनीअट्टम है ये एक डांस फॉर्म है, इस डांस फॉर्म को पहले महिला ही करती थी। तो अभी इन्होंने क्या किया है, अब ओनली पुरुष और महिला दोनों, पहले जो महिला कर सकती थी ओनली, अब इन्होंने जो भेदभाव था लिंग के आधार पर उसे हटा दिया गया। अब पुरुष भी कर सकते हो, महिला भी कर सकते हो, इसलिए मोहिनीअट्टम है वो न्यूज़ में आ गया। मोहिनी शब्द है वो भगवान कृष्ण विष्णु के मोहिनी अवतार से लिया गया था। भगवान विष्णु ने मोहिनी अवतार लिया था तो इसे लिया गया मोहिनीअट्टम। इसमें क्या होता है, जो महिलाएं होती है वो डांस करती है और इसका वर्णन जो हमारे जो हिंदू पुराण वगैरह है ना उनमें भी इसका वर्णन दिया गया, हिंदू शास्त्रों में भी इसका वर्णन दिया गया है। मोहिनीअट्टम में महिला होती है वो भगवान विष्णु के मोहिनी अवतार लेती लिया था, उस प्रकार की जो भी पूरा ड्रेस वगैरह पहनती है, फिर ये डांस करती है। इसका वर्णन शास्त्रीय जो संगीत है उसमें भी इसका वर्णन दिया गया है। ये केरल राज्य में विकसित हुई थी। नौवीं से बारहवीं जो सेंचुरी है ना, नौवीं से बारहवीं सेंचुरी, उस दौरान ये काफ़ी विकसित हुई थी। चेर राजाओं ने इसको काफ़ी प्रदर्शित किया था, काफ़ी विकसित किया गया था। इसका वर्णन भी किया गया अलग अलग जगह पर, जैसे कि इन्होंने नारायण है ना, इनकी एक ग्रंथ था व्यारमाला, इसमें इसका वर्णन है। फिर नोबियार था, इनका जो वर्ण ग्रंथ था घोष यात्रा, इसमें भी इतना वर्णन दिया गया हुआ है। और इसमें कुछ डांस किए जाते हैं, अलग अलग प्रकार के डांस किए जाते हैं। राजा जो रवि वर्मा था उन्होंने भी इसका प्रदर्शन किया था। इसमें महिला और पुरुष दोनों करते हैं, ज़्यादातर महिला को तवज्जो दिया जाता है। कर्नाटक में जो केरल में काफ़ी फेमस है, तो उनकी जो लैंग्वेज है कर्नाटक और केरल की जो मलयालम लैंग्वेज है, इससे काफ़ी बढ़ावा दिया जाता है। इसमें चौबीस हाथों के द्वारा एक डांस किया जाता है जिसे हस्त लक्षण दीपिका भी कहा जाता है। इस दीपक की फैला तरफ फैला के चौबीस हाथों से डांस किया जाता है। इसमें संगीत के लिए अलग अलग जैसे बांसुरी, वीणा है।
लकड़ा है, इन सब का यूज़ किया जाता है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था मोहिनी अट्टम के बारे में। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। फिर पी वाई क्यूज दे रखे तो इसे सॉल्व जरूर कर लेना। Thank you, thank you very much for discussion.